यूक्रेन ने व्यापक भ्रष्टाचार विरोधी अभियान शुरू किया। जैसा कि राष्ट्रपति वलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने अपनी सरकार में कर्मचारियों को पुनर्गठित करना शुरू किया, कई वरिष्ठ यूक्रेनी अधिकारियों ने इस्तीफा दे दिया। मंगलवार को एक वरिष्ठ सलाहकार, चार उप मंत्रियों और पांच क्षेत्रीय गवर्नरों ने अपने पदों से इस्तीफा दे दिया। उनका प्रस्थान तब होता है जब यूक्रेन एक महत्वपूर्ण भ्रष्टाचार विरोधी अभियान शुरू करता है। अधिकारियों को हाल ही में घूसखोरी के आरोप लगे हैं। अधिकारियों द्वारा बढ़ी हुई कीमतों पर भोजन खरीदने के सबूत मिले हैं और एक व्यक्ति पर एक शानदार जीवन शैली का नेतृत्व करने का संदेह है। माइखाइलो पोडोलिएक, एक वरिष्ठ सलाहकार, ने दावा किया कि श्री ज़ेलेंस्की एक प्रमुख सार्वजनिक मांग का जवाब दे रहे थे कि न्याय सभी के लिए समान रूप से लागू किया जाए। राज्य के अधिकारियों को पहले से ही राष्ट्रपति द्वारा अधिकृत व्यापार पर देश छोड़ने से प्रतिबंधित कर दिया गया है। किरिलो टाइमोशेंको, जो क्षेत्रीय रणनीति का प्रबंधन करते थे और पहले श्री ज़ेलेंस्की के चुनाव अभियान पर काम कर चुके थे, मंगलवार को इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति थे। रूस द्वारा पिछले साल फरवरी में यूक्रेन पर अपना आक्रमण शुरू करने के बाद उन्होंने नियमित रूप से सरकार के प्रवक्ता के रूप में कार्य करना शुरू किया। हालांकि वह किसी भी संलिप्तता से इनकार करते हैं, लेकिन यूक्रेन में खोजी पत्रकारों द्वारा उन पर पूरी लड़ाई के दौरान कई महंगी स्पोर्ट्स कारों को चलाने का आरोप लगाया गया था। उन्होंने टेलीग्राम पोस्ट में हर दिन और हर मिनट अच्छी चीजों का संचालन करने का अवसर देने के लिए श्री ज़ेलेंस्की की प्रशंसा की। आरोपों के जवाब में कि उन्होंने अपेक्षाकृत अनसुनी कंपनी से बढ़ी हुई लागत पर सैन्य खाद्य आपूर्ति की खरीद में कामयाबी हासिल की, उप रक्षा मंत्री व्याचेस्लाव शापोवालोव ने भी अपने इस्तीफे की घोषणा की। विभाग ने दावा किया कि यह एक तकनीकी त्रुटि थी और पैसे का आदान प्रदान नहीं किया गया था। रक्षा मंत्री ओलेक्सी रेजनिकोव भी इसी वजह से निशाने पर आ गए हैं। मंगलवार को कई अन्य प्रमुख अधिकारियों को निकाल दिया गया, जिनमें शामिल है Oleksiy Symonenko, deputy attorney general, समुदाय और प्रादेशिक विकास के लिए उप मंत्री इवान लुक्रिया, व्याचेस्लाव नेगोडा, सामुदायिक और प्रादेशिक विकास उप मंत्री, विटाली मुजिचेंको, सामाजिक नीति के उप मंत्री। इसके अतिरिक्त खेरसोन, निप्रोपेट्रोस, जापोरिजिया, कीव और के क्षेत्रीय राज्यपाल। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भ्रष्टाचार के देश के लंबे इतिहास के कारण 2021 में भ्रष्ट राज्यों की अपनी रैंकिंग में 180 देशों में यूक्रेन को 122 स्थान दिया। यदि राष्ट्र क्लब में शामिल होने के लिए अपनी बोली के साथ आगे बढ़ना चाहता है तो यूरोपीय संघ के मुख्य अनुरोधों में से एक है। श्री ज़ेलेंस्की ने रविवार को एक भाषण में वादा किया, अतीत में जो हुआ करता था, राज्य संस्थानों के करीबी विभिन्न व्यक्तियों के रहने के तरीके में कोई वापसी नहीं होगी। उनकी यह टिप्पणी यूक्रेन के बुनियादी ढांचे के उप मंत्री वासिल लोजिंस्की को विद्युत जनरेटर के प्रावधान के संबंध में कुल तीन लाख पचास हजार डॉलर दो लाख पचासी हजार पाउंड से अधिक की रिश्वत लेने के संदेह में शनिवार को हिरासत में लिए जाने के बाद आई है। उन्होंने आरोपों का खंडन किया है। श्री ज़ेलेंस्की की servant of the people party के नेता डेविड अराखामिया के अनुसार भ्रष्ट अधिकारी जेल जा सकते हैं। आधिकारिक और अनौपचारिक दोनों चैनलों ने बार बार सभी स्तरों पर अधिकारियों को लड़ाई पर ध्यान केंद्रित करने, पीड़ितों की सहायता करने, नौकरशाही में कटौती करने और छायादार व्यवसाय में शामिल होने से रोकने के लिए कहा है। उन्होंने एक टेलीग्राम संदेश में कहा कि उनमें से कई ने वास्तव में सुना है, जबकि कुछ ने अफसोस के साथ नहीं सुना। यह युद्ध के कानूनों के अनुसार किया जाएगा यदि यह सभ्य तरीके से नहीं किया जा सकता है। यह हालिया जनरेटर खरीद और रक्षा मंत्रालय में नई समस्याओं दोनों के लिए सच है। भ्रष्टाचार विरोधी हाल की पहलों के बावजूद कीव जोखिम में है, क्योंकि इसे पश्चिमी मित्रों से अरबों डॉलर की वित्तीय सहायता मिल रही है। जय हिंद।